हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल govindlectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो हमने कक्षा 10 विज्ञान विषय के नवीनतम पाठ्यक्रम 2024-25 के अनुसार आपकी क्लासेस शुरू कर दी हैं, जिसमें हमने अध्याय 1 और अध्याय 2 इसकी संपूर्ण व्याख्या और अभ्यास के समस्त प्रश्नों को सॉल्व करा दिया है। साथ ही साथ आपकी गणित विषय की प्रश्न वाली 1 और प्रश्न वाली 2 को बहुत अच्छे से सॉल्व करा रखा है। तो कई सारे विद्यार्थी बार-बार कमेंट कर रहे थे कि सर हमको नोट्स कहाँ से मिलेगी, इसकी PDF कहाँ से मिलेगी। तो आप सभी की रिक्वेस्ट को ध्यान में रखते हुए आप आज की क्लास में हम बात करेंगे अध्याय 1 के नोट्स की, कि आपके नोट्स के अंदर क्या-क्या चीजें शामिल होगी और ये नोट्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कैसे मिलेंगे। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कक्षा 10 विज्ञान विषय के अध्याय 1 रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण के महत्वपूर्ण नोट्स की, जो फिलहाल अभी केवल हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ही अवेलेबल है। बहुत जल्द जो इंग्लिश मीडियम के विद्यार्थी हैं उनके लिए भी उपलब्ध करवाए जाएँगे। तो सबसे पहले हम नोट्स के बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं कि इन नोट्स में मिलेगा क्या। तो देखो, चैप्टर का नाम है रासायनिक अभिक्रियाएँ एवं समीकरण, जिसकी व्याख्या और पाठ के भीतर दिए गए प्रश्न और अभ्यास प्रश्नों को मैं पहले ही सॉल्व करा चुका हूं। वो क्लासेस आप जरूर देखें, उनकी लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो देखो, बिल्कुल नोट्स बहुत बढ़िया है। जैसे कि पहला टॉपिक है आपका रासायनिक अभिक्रिया। तो रासायनिक अभिक्रिया होती क्या है उसके बारे में पूरी जानकारी यहाँ पर दी हुई है कि एक रासायनिक अभिक्रिया होती क्या है। और जहां जहां पर भी संभव है मैंने साथ साथ में इमेज भी जोड़े हैं, ठीक है, ताकि आपको समझने में और ज्यादा क्या हो, आसानी हो। तो जैसे पूरा पहला टॉपिक है वो है कि रासायनिक अभिक्रिया होती क्या है। फिर आगे बात करें, अब रासायनिक अभिक्रिया जब हमने पढ़ लिया तो अब हमें समझ में आएगा कि रासायनिक परिवर्तन क्या होता है और एक रासायनिक परिवर्तन के अंदर कौन-कौन से गुण यानी परिवर्तन हमें देखने को मिल सकते हैं, यानी हम कैसे पता लगा सकते हैं कि यहाँ पर रासायनिक परिवर्तन हो रहा है कि नहीं हो रहा। यानी एक रासायनिक अभिक्रिया के गुण क्या है, रासायनिक परिवर्तन के दौरान किस तरह के चेंजेस हमें देखने को मिलते हैं, उसके बारे में यहाँ पर पूरी बात की गई है। उसके बाद रासायनिक अभिक्रिया की पहचान कैसे करेंगे कि रासायनिक अभिक्रिया होते समय एक पदार्थ के अंदर क्या-क्या परिवर्तन हमें देखने को मिलते हैं। जैसे पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन होता है, रंग में परिवर्तन देखने को मिल सकता है, गैस का निष्कासन हो सकता है या फिर ताप में परिवर्तन हो सकता है। तो इन परिवर्तनों के आधार पर हम ये चेक कर सकते हैं कि भाई यहाँ पर रासायनिक अभिक्रिया हो रही है कि नहीं हो रही है। तो इसके बारे में पूरी जानकारी दी हुई है। उसके बाद रासायनिक समीकरण क्या होता है, रासायनिक अभिक्रिया को हम रासायनिक समीकरण के रूप में बदलकर कैसे लिखते हैं, एक रासायनिक समीकरण के अंदर क्या-क्या चीजें होती है या उसके भाग क्या-क्या होते हैं। तो जैसे अभिकारक होता है, उत्पाद होता है, अभिकारक होता है और उत्पाद होता है, ये एक रासायनिक अभिक्रिया के भाग होते हैं।
फिर अगला टॉपिक है आपका रासायनिक समीकरणों को लिखते कैसे हैं। हमारे सामने एक शब्द समीकरण या कह सकते हैं एक रासायनिक अभिक्रिया अगर लिखी हुई है तो उसको रासायनिक समीकरण के अंदर कन्वर्ट करके कैसे लिखेंगे, इसके बारे में यहाँ पर पूरा समझाया गया है। फिर रासायनिक समीकरण दो प्रकार के होते हैं, एक संतुलित रासायनिक समीकरण और एक असंतुलित रासायनिक समीकरण, है ना। तो जो असंतुलित रासायनिक समीकरण होता है उसको बोलते हैं कंकाली रासायनिक समीकरण, जहां पर अभिकारक में परमाणुओं की संख्या और उत्पाद में परमाणुओं की संख्या क्या होती है, असमान होती है, अलग-अलग होती है। उसके बारे में यहाँ पर पूरी जानकारी दी हुई है। फिर आगे कि कंकाली रासायनिक समीकरण को संतुलित करना है तो उसको हम संतुलित कैसे करेंगे, है ना, उसके लिए तरीका क्या है, इसे संतुलित करना जरूरी क्यों है, हम ऐसा क्यों करते हैं, इसके बारे में समझाया हुआ है। फिर आगे आपके रासायनिक अभिक्रियाओं के अलग-अलग प्रकार दिए हुए हैं, उन सभी के बारे में विस्तार से समझाया हुआ है, जैसे संयोजन अभिक्रिया, वियोजन या अपघटन अभिक्रिया, विस्थापन अभिक्रिया, द्विविस्थापन अभिक्रिया, उपचयन और अपचयन अभिक्रिया और उष्मा शोषी और उष्मा सेपी अभिक्रिया। इन सभी के बारे में यहाँ पर एक एक अभिक्रिया को बहुत अच्छे से समझा रखा है। जैसे सबसे पहले समझा रखा है संयोजन अभिक्रिया को, उसके बाद आगे समझा रखा है आपके संयोजन अभिक्रिया के साथ चित्र भी दिया हुआ है। उसके बाद ये जो यहाँ पर उत्पाद बन रहा है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, उसके बारे में पूरी जानकारी दी हुई है, है ना। इसके बाद संयोजन अभिक्रिया के और कई सारे उदाहरण भी आपके सामने दिए हुए हैं। फिर ऊष्मा के आधार पर रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार आपने पढ़े होंगे। ऊष्मा सेपी अभिक्रिया जिसमें ऊष्मा बाहर की तरफ निकलती है, यहाँ पर चित्र भी दिया हुआ है। और दूसरी होती है आपकी ऊष्मा शोषी अभिक्रिया जिसमें ऊष्मा का क्या होता है, शोषण होता है, ऊष्मा ग्रहण की जाती है, है ना। फिर दूसरा प्रकार है आपका वियोजन या अपघटन अभिक्रिया क्या होती है, इसके तीन प्रकार हैं, ऊष्मीय वियोजन, विद्युत वियोजन और प्रकाशीय वियोजन। इनके बारे में अभिक्रिया के साथ समझाया हुआ है। फिर तीसरा प्रकार है आपका विस्थापन अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया? विस्थापन अभिक्रिया। यहाँ पर चित्र के माध्यम से समझाया हुआ है कि विस्थापन अभिक्रिया में क्या होता है, जिसमें अधिक क्रियाशील तत्व कम क्रियाशील तत्व को उसके यौगिक से क्या करता है, विस्थापित कर देता है। चौथी अभिक्रिया का प्रकार है द्विविस्थापन अभिक्रिया। जब यौगिकों के बीच में, दो यौगिकों के बीच में आयनों का आदान प्रदान होता है और एक नया पदार्थ बनता है तो वहां पर कौन सी अभिक्रिया होती है, द्विविस्थापन। फिर अंतिम है आपकी उपचयन और अपचयन अभिक्रिया। उपचयन में क्या होता है, ऑक्सीजन की वृद्धि और हाइड्रोजन की कमी। और अपचयन में क्या होता है, अपचयन में ऑक्सीजन की कमी और हाइड्रोजन की क्या होती है, हाइड्रोजन की वृद्धि होती है। यहाँ पर आप उपचयन के उदाहरण अलग अलग दिए हुए हैं। और फिर यहाँ पर बात हो रही है अपचयन अभिक्रिया की, इसमें हाइड्रोजन की वृद्धि होती है और ऑक्सीजन की क्या होती है, कमी होती है, तो वो अपचयन अभिक्रियाओं के उदाहरण हैं। फिर लास्ट में आपके दो टॉपिक हैं, एक वापस दिया हुआ है रेडॉक्स अभिक्रिया, यानी जब उपचयन और अपचयन दोनों अभिक्रिया एक साथ संपन्न होती है तो उसे क्या कहते हैं, रेडॉक्स अभिक्रिया अथवा उपचयन अपचयन अभिक्रिया कहते हैं। फिर एक शब्द है ऑक्सीकारक, वे पदार्थ जो उपचयन के लिए ऑक्सीजन देने का काम करते हैं वो उपचायक होते हैं। फिर अपकारक जो ऑक्सीजन के हटने के लिए उत्तरदायी होते हैं, ऑक्सीजन को कम करने का काम करते हैं, उन्हें कहते हैं अपचायक अथवा अवकारक, है ना।
फिर उपचयन के अलग अलग प्रभाव दिए हुए हैं। तो उपचयन के दो मुख्य प्रभाव कौन कौन से हैं? पहला है आपका संचारण और दूसरा है आपका विकृत गंधिता। ये क्या होती है इसके बारे में पूरी जानकारी यहाँ पर दे रखी है। और इसी के साथ आपका जो चैप्टर है लास्ट में दिया हुआ है विकृत गंधिता से बचाव, यानी पदार्थ को हम लंबे समय तक सुरक्षित कैसे रख सकते हैं, इससे संबंधित दिया हुआ है। और लास्ट में सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक दिया हुआ है कि रासायनिक समीकरण को संतुलित करने की जो विधि है, हीट एंड ट्रायल विधि, या जिसे हम कहते हैं निरीक्षण विधि, उस विधि के अंदर एक रासायनिक समीकरण को संतुलित कैसे करते हैं उसके बारे में पूरी जानकारी यहाँ पर दी हुई है। चरण वाइज समझाया गया है कि हमें कैसे एक रासायनिक समीकरण को संतुलित करना होता है, जहां पर कई सारे उदाहरण के माध्यम से आपको यहाँ पर समझाया हुआ है, है ना। तो इस तरह मतलब कह सकते हैं कि आपके अध्याय एक में, अध्याय एक के अंदर जितने भी टॉपिक दिए थे उन सभी पर बहुत अच्छे से चर्चा की हुई है और उसके बहुत ही संक्षिप्त नोट्स जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। मैं पूरी उम्मीद के साथ कह सकता हूं कि इसके अलावा आपको किताब खोलने की भी जरूरत नहीं है। अगर ये नोट्स आपने अच्छे से पढ़ लिए तो आपको किताब का एक भी पेज नहीं पलटना। साथ ही साथ यहाँ पर देखो सबके सॉल्यूशंस भी दिए हुए हैं, जिसमें पहले पार्ट के भीतर दिए गए प्रश्नों के सॉल्यूशंस, जैसे प्रश्न संख्या छह पर जो प्रश्न दिए गए हैं उनके सॉल्यूशंस दिए हुए हैं। उसके बाद आपका जो अगला प्रश्न है जिसमें प्रश्न संख्या 16 से लेकर 18 पर जो प्रश्न दिए गए हैं, ठीक है, जो कि अभ्यास के प्रश्न हैं, उन अभ्यास के प्रश्नों के भी समस्त उत्तर यहाँ पर दिए हुए हैं। यानी आपको इन नोट्स के अलावा कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। बहुत ही महत्वपूर्ण नोट्स है, आप एक बार अच्छे से पढ़िए और उसके बाद मुझे आप कमेंट करके जरूर बताना कि ये नोट्स कैसे हैं और इसके बारे में आपकी राय कैसी है। अब बात आती है कि आपको ये नोट्स मिलेंगे कहाँ से। तो जैसा कि मैंने चैप्टर की व्याख्या के दौरान समझाया था कि आपको ये सारे नोट्स हमारे Telegram Channel पर मिलेंगे। कहाँ पर मिलेंगे? Telegram Channel पर, जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है, जो हमारे चैनल का नाम है govindlectures, वही हमारे Telegram Channel का भी नाम है। आपको क्या करना है, आपके मोबाइल के अंदर टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करना है। अगर आपके मोबाइल में टेलीग्राम नहीं है तो आप कहाँ पर जाएंगे? प्ले स्टोर पर जाएंगे और प्ले स्टोर पर जाके आप क्या लिखेंगे? टेलीग्राम। वहाँ से आपको टेलीग्राम मिल जाएगा। वहाँ पर अपने मोबाइल नंबर डाल के ओटीपी डालोगे तो टेलीग्राम शुरू हो जाएगा। उसके बाद ऊपर सर्च क्या करोगे, आप सर्च करोगे govindlectures। जैसे ही आप इस नाम को सर्च करोगे हमारा चैनल खुल जाएगा। आपको वहां जाकर क्या करना है, Join करना है, ठीक है। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको कोई पैसा नहीं देना। जहां पर आपको Join करोगे, Join करने के बाद वहां पर आपको इसकी PDF दिख जाएगी। अब समस्या है, कई सारे विद्यार्थी बोलते हैं कि सर हम तो टेलीग्राम यूज नहीं करते हैं। उनके लिए है, उनके लिए आप WhatsApp Channel को भी आप Join कर सकते हैं। व्हाट्सएप लगभग सभी के मोबाइल में होगा। तो जिस तरह हमारा टेलीग्राम पर चैनल बना हुआ है, ठीक वैसा ही चैनल कहाँ पर बना हुआ है, व्हाट्सएप पे।
तो इन दोनों की लिंक, टेलीग्राम की लिंक और WhatsApp Channel की लिंक, ये दोनों मैं आपको कमेंट के अंदर या फिर आपके डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रहा हूँ। कहाँ पर? वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है आपको, वहां जाकर आपको दोनों लिंक मिल जाएगी, टेलीग्राम की लिंक भी और व्हाट्सएप की लिंक भी। उन लिंक पे क्लिक करना है, आप सीधे हमारे चैनल पर पहुंच जाओगे। आपको केवल वहां जाके क्या करना है, Join करना है और वहां पर आपको सारे नोट्स बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। उम्मीद करता हूं मेरी ये जानकारी और मेहनत आपके लिए उपयोगी साबित होगी। यदि मेरे द्वारा ये नोट्स आपके लिए उपयोगी साबित होते हैं तो बस आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें। चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि मेरी प्रत्येक क्लास की जानकारी आपको समय पर मिल सके। उम्मीद करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगी। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।